दोस्तों चवालीस हज़ार पोस्ट आई है जीडीएस में, Indian post office में। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम Indian post office की अभी वैकेंसी के बारे में बताएंगे, साथ ही साथ दोस्तों फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताएंगे। फॉर्म दोस्तों आप मोबाइल से फिलअप कर सकते हो, तो एक बार वीडियो को पूरा देख लें। अगर आप इंटरेस्टेड हो जॉब पाने के लिए, sarkari_naukari दोस्तों, तो आप जो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ की। तो बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे ये जो वैकेंसीज आई हुई है, यहाँ पे जो है स्टेट वाइज जो है वैकेंसी है। जिस स्टेट के लिए आप फिलअप कर रहे हो उस स्टेट का लैंग्वेज जो है आपको आना चाहिए। जैसे आंध्र प्रदेश में जो है आपको तेलुगु लैंग्वेज आना चाहिए, यहाँ पे तेरह सौ पचपन पोस्ट है। आसाम में दोस्तों यहाँ पे आठ सौ छियानवे पोस्ट है, पच्चीस सौ अड़सठ पोस्ट जो है बिहार में है। छत्तीसगढ़ में दोस्तों तेरह सौ अड़तीस पोस्ट है, बाईस पोस्ट दिल्ली में है। गुजरात में दोस्तों दो हज़ार चौंतीस पोस्ट है। हरियाणा में दो सौ इकतालीस, सात सौ आठ जो है हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में चार सौ बयालीस पोस्ट है। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखते हो जैसे कि झारखंड में जो है इक्कीस सौ पोस्ट है, केरला में चौबीस सौ पोस्ट है, मध्य प्रदेश में चार हज़ार पोस्ट है। दोस्तों ये सब पोस्ट जो है डिपेंड करता है आपके स्टेट पे, जिस स्टेट के लिए आप फिलअप कर रहे हो उस स्टेट के अलग अलग वैकेंसीज हैं, लेकिन दोस्तों उस स्टेट का जो है आपको लैंग्वेज आना ज़रूरी है। और यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है दोस्तों उसमें जो है दसवीं पास वाले कैंडिडेट जो अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, दसवीं पास अगर आप हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों कितनी ज़्यादा वैकेंसीज हैं, यहाँ पे जो है छियालीस हज़ार वैकेंसी है दोस्तों। अब यहाँ पे बात करते हैं फॉर्म को फिलअप करने के लिए सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी लिया जा रहा है, बाकी फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे नहीं लिया जा रहा है। चलिए बात करते हैं फॉर्म को कैसे फिलअप करना है। तो देखिए ये फॉर्म जो है मैं आपको मोबाइल से फिलअप करके दिखा रहा हूँ। सबसे पहले आपको इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूँगा, आप जो है वहाँ से सीधे लिंक पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार के प्लेटफॉर्म पे आएंगे। और एक बात और बता दूँ, इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है दोस्तों पाँच आठ यानी कि पाँच अगस्त दो हज़ार चौबीस जो इसकी लास्ट डेट है। तो देखिए फॉर्म को फिलअप करने के लिए सबसे पहले आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में आएंगे। इस प्रकार जो है ऑफिशियल वेबसाइट है। अब यहाँ पे देखिए जैसे आप इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे जो है बहुत सारी स्टेट आते हैं। मान लीजिए आप जो है पंजाब के हैं तो आप पंजाब को सिलेक्ट करेंगे, अगर राजस्थान के हैं तो राजस्थान के सिलेक्ट करेंगे, मतलब जहाँ के आप हैं वहाँ के जो है सिलेक्ट करेंगे। जैसे एग्जाम्पल में मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश का सिलेक्ट करूँगा तो मैंने उत्तर प्रदेश का सिलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने यूपी सेलेक्ट किया, उत्तर प्रदेश सेलेक्ट किया, तो आप देखेंगे एक नया प्लेटफॉर्म खुल के आएगा। तो यहाँ पे देखेंगे ये प्लेटफॉर्म जो है खुल के आ चुका है। अब यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश में सर्कल्स आ गए हैं। इसी प्रकार आप जिस भी स्टेट को सिलेक्ट करेंगे उसमें क्या होगा, उसमें जो है आपके स्टेट में जितनी भी जगहें होंगी, डिस्ट्रिक्ट होंगी, वो सब डिस्ट्रिक्ट जो यहाँ पे शो करेंगी। अब यहाँ पे मान लीजिए आपका डिस्ट्रिक्ट मान लेते हैं एग्जांपल के तौर पे आपका जो है वाराणसी है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो बनारस में ईस्ट में भी है, बनारस वेस्ट में भी है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। मान लीजिए मैं ईस्ट में यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। अब दोस्तों वहाँ ईस्ट में सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए सेलेक्ट डिवीजन करके आया हुआ है। तो यहाँ पे कोई सा भी डिवीजन जो आपका डिवीजन है, जैसे मैंने बताया मैंने वाराणसी ईस्ट को सिलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे देखिए व्यू पोस्ट, अब यहाँ पे व्यू पोस्ट पे आप क्लिक करेंगे तो पूरी पोस्ट आ जाएगी। अब यहाँ पे लैंग्वेज भी देखिए क्या बताया गया है, क्वालिफिकेशन क्या बताया गया है। यहाँ पे दसवीं पास के कैंडिडेट जो है अप्लाई कर सकते हैं और हिंदी जो है लैंग्वेज है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों ये जो है ये वैकेंसीज के सारे अपडेट हैं। अब अप्लाई करने के लिए देखिए क्या करना है। अप्लाई करने के लिए आपको इसके ऑफिशियल पेज पे आना है। ऑफिशियल पेज पे आएंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे ऊपर जाके देखेंगे, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, पहला ऑप्शन, मतलब पहले स्टेज में जो आपको रजिस्ट्रेशन करना है। वैकेंसीज कैसे देखने हैं मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पे आपके स्टेट आ रहे हैं, यहाँ पे आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग जो है क्लिक करके उस स्टेट में कितनी डिस्ट्रिक्ट है उसके अकॉर्डिंग वैकेंसीज आप पता कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए अप्लाई करने के लिए रजिस्ट्रेशन को आप सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, इसके बाद सेकंड स्टेज में अप्लाई online करना है, थर्ड स्टेज में आपको पेमेंट करना है, फोर्थ स्टेज में दोस्तों आपको ग्रीवियंस होगा तो वो करके आपको फॉर्म को सबमिट कर देना है। तो चलिए यहाँ पे दिखाते हैं आपको। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आप यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आएगा। अब रजिस्ट्रेशन को आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे रजिस्ट्रेशन को आपको क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्लेटफॉर्म खुल के आएगा। अब यहाँ पे देखिए आपसे मोबाइल नंबर पूछा गया है, आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद यहाँ पे वैलिडेट नंबर करेंगे, यहाँ पे मेल आईडी आपको डालनी पड़ेगी, वैलिडेट मेल आईडी करनी है। इसके बाद एप्लीकेंट का नाम, जो भी नाम है आपका, father's name, date of birth, gender, और यहाँ पे जो भी पूछा गया है, कम्युनिटी पूछी गई है, कौन से स्कूल से आपने पढ़ा हुआ है, ईयर ऑफ पासिंग, ये सब जो है पूछा गया है। मैं आपको यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर बता दूँ। यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसमें जो है आपको करना कुछ नहीं है, आपके टेंथ के बेसिस पे जो है परसेंटेज के बेसिस पे जो यहाँ पे सिलेक्शन होगा। ध्यान रखिएगा दसवीं में जितना परसेंटेज पाएंगे उतना ज़्यादा आपको यहाँ पे जॉब मिलने का सबसे ज़्यादा गारंटी है। तो इस प्रकार जो आप यहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन फिलअप करके सबमिट कर लेंगे, सबमिट हो जाएगा। इसके बाद जो है आपको अप्लाई online पे जाना है, वो रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। तो यहाँ पे आप देखते हैं सेकंड स्टेज में अप्लाई online का ऑप्शन है, इसको आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन है, इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने एक नया प्लेटफॉर्म खुल गया आएगा। अब यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन आया हुआ है। अब जो मैंने बताया पहले स्टेप में जो आपने रजिस्ट्रेशन किया था वही रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालना है और कौन से सर्किल के अप्लाई किया था यहाँ से आप अपना सर्किल सेलेक्ट कर लेंगे। कोई भी सर्किल मतलब आप जिस स्टेट के हैं उस स्टेट को सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो सबमिट कर देंगे तो उसका पूरा फॉर्म खुल जाएगा। फिर एप्लीकेशन फॉर्म में आप पूरी इन्फॉर्मेशन फिलअप करेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पे जो भी इन्फॉर्मेशन पूछी गई उसे आप डाल देंगे और लास्ट में जो है प्रिंट एप्लीकेशन कर लेंगे। थर्ड स्टेप में दोस्तों आपको करना कुछ नहीं है, आपको फ़ी पेमेंट करना है। फ़ी पेमेंट के लिए check your fee payment status पे जाके यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और सबमिट कर यहाँ पे डाल देंगे तो आपको जो है बता देगा कि आपका मतलब फ़ी पेमेंट हुआ है कि नहीं। तो इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। बाकी अगर आपको कोई भी असुविधा होती है तो कमेंट कीजिए। बाकी बहुत अच्छी वैकेंसी है, दसवीं पास वाले कैंडिडेट जो अप्लाई कर सकते हैं। और ये वैकेंसीज दोस्तों यहाँ पे जो है आपके स्टेट और डिस्ट्रिक्ट में ही मिल जाएगी। तो चलिए यहाँ से वीडियो को एंड करते हैं। धन्यवाद।